दोस्तों मैं हूं अनिल कुश्वाह और आप देख रहे हैं अनिल जीरो एट यूटूब चैनल दोस्तों आज हम बात करेंगे रस्षी के बारे में कि लिप्टिंग में जो है इस रस्षी का क्या काम होता है इसे हम मैं कितने परकार की फोई अजो आप बाध सकते हैं तो इसी गाठ में से मैं एक आप लोगोगों को बताउंगा क्यों कि बहुत बार कमेंट में आ चुका कि वहां जो ये जो हमें बताईए तो कौंसा गाठ है जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं उस गाठ का नाम है जीवन गाठ तो जीवन गाठ जो है वो किस तरह से बाधा जाता है उसको किस तरह से यूज किया जाता है तो इसके बारे में हम बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं जाता है जो गाठ के बारे में हम बात करेंगे जैसे कि रस्ती कोई बांते हैं रिगीन के लिए तो हर एक बाधने का जो होता है उसका जो गाठ का जो है अलग अलग नाम होता है जो आज हम इसके बाद बारे में बात करेंगे कि इस गाठ का नाम क्या है और इसको जो हम किस तरीके से बांगते हैं जो रसी हो गात से हो से कीस तरह कीस बानते हैं कि जो छेडा है इसका मंहाँ डबल करेंगे और उसके बाद जहां भी बादना इसको आवे किती है और उसके बाद एक जो रसी है इसके अंदर डाली है डाल के इसको टाइट किती है और उसके बाद दूसरा जो छेडा इसमें डाल के इसको टाइट किती है यह हो जाता है लेकिन सेप्टी के लिए इसको फिर एक राउंड ताकि हमारा शेफ रहेगा कि अगर कोई भी हम कहीं से भी हम अगर निकलते हैं तो फिला अब भ्याण इसमें रह नहीं दो छेड़ा तो हमें एक ही पकड़ कर जो ही इसको नीचे आना है इसको जो हम जीवनगाठ बोलते हैं या चोर गाठ इसका दो नाम है तौर शेटे निच किस तरह किसमी महारा जाता है लेवी को और दूसरा जो यह के अंदर डालेंगे ए वाला जो फावावाला चेड़ा इसमें डालेंगे और दूसरा जो है ऐसे निकाल के फिर हम इसको टाइट कर देंगे तो यह जो हो गया हमारा जीमन गान्थ हो गया इसको हम जो है जीमन गान्थ हो गया देख सकते हैं यह निकल गया